इसी देश में आपके द्वारा एक साल बाद कितना बन जाता? 15 लाख 57,000 रुपीस। अब ये चीजें असली में स्कूलों में पढ़ानी चाहिए, ठीक है। क्या डबल डिफरेंशिएशन करके आप करोगे रियल लाइफ में? This is the actual thing जो आपको समझ आनी चाहिए। Hello everyone, this is Sachin Rana here. तो I hope you know me from my main channel. अगर लोग नहीं भी जानते हैं तो मैं एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। I have recently graduated from IIT Bombay and I received one of the highest packages in the nation. इस वीडियो में हम करने क्या वाले हैं, इस वीडियो में हम मोस्टली डिस्कस करेंगे my journey to IIT Bombay, my journey in IIT Bombay, क्या हो रहा था वहां पे, कैसे कैसे मैंने एक्सपीरियंस किया वहां पे, and my journey after IIT Bombay के बाद जब मैंने ग्रेजुएशन कर लिया था। तो ये बहुत छोटा सा वीडियो होगा, लेकिन थोड़ा सा इंपॉर्टेंस रखेगा आप सभी की जिंदगी में, बिकॉज यहाँ पे हम एक्चुअल, जो एक्चुअल लाइफ में चीजें काम आएंगी अपार्ट फ्रॉम द स्टडीज, वो डिस्कस करने वाले हैं। My real experience in IIT Bombay के बारे में एक बड़ी वीडियो बाद में आएगी जब आपके एग्जामिनेशन हो जाए, बट अभी हम डिस्कस करेंगे कि how was the experience during IIT Bombay, ताकि आपको भी थोड़ी motivation मिले एंड आपको रियल लाइफ में एप्लीकेबल एप्लीकेशन समझ आए कि कैसे अपने stock markets, mutual funds and real estate का एप्लीकेशन कर सकते हैं, ठीक है। वो, वो सब भी डिस्कस करूंगा इसी वीडियो में। बिल्कुल ध्यान से समझना, हो सके तो 1.5x से 2x पे भी देखना, बट स्किप मत करना बिल्कुल भी, बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। सबसे पहले जो पिक आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये कहाँ की पिक है? This pic is from the point जहां पे आप अपनी जर्नी स्टार्ट करते हो iit bombay में। इसको बोलते हैं कॉन्वोकेशन हॉल। तो जैसे आप iit bombay में एंट्री लेते हैं तो जब आपकी ओरिएंटेशन करवाया जाता है वो इसी हॉल के अंदर करवाया जाता है। तो यहां से आपकी iit bombay की जर्नी स्टार्ट होती है, या किसी भी iit में जब आप जाओगे तो इसी प्रकार की जर्नी स्टार्ट होती है। उसके बाद ये जो मैंने बिल्डिंग आप सभी के स्क्रीन के ऊपर दिखाई है, this is the most demanded, uh, you can say branch in the nation, that is computer science of IIT Bombay. तो ये CSE IIT Bombay की बिल्डिंग है, which I find particularly to be the most beautiful building in the entire campus. बाकी सबको और अलग बिल्डिंग्स लग सकती हैं अच्छी, बट मुझे पर्सनली ये बिल्डिंग सबसे अच्छी लगती थी। एंड ये बिल्कुल रोड साइड पे है, तो लाइक इसको लोग बिल्कुल हमेशा देख के जाते थे। तो ये भी एक बहुत motivation की तरह काम करती थी उस पॉइंट ऑफ टाइम पे, ठीक है। उसके बाद ये है iit bombay के क्लासरूम्स, ये है लेक्चर हॉल, इनको बोलते हैं एल ए, जो सबसे बड़े लेक्चर हॉल्स होते हैं। तो these are the lecture halls जहां पे क्लासेस करवाई जाती हैं। यहाँ पे ऑनेस्टली बहुत सारे बच्चे पीछे की तरफ ही बैठते हैं, मैं भी पीछे की तरफ ही बैठता था बिकॉज मुझे कोई और कामों में इंटरेस्ट था। Like for example I always use to research की like how to multiply the money which you have, because money कमाना एक अलग बात है, बट उसको इन्वेस्ट करना, उसको आगे कैसे लेके जाना, वो एक अलग पॉइंट है, ठीक है। आपको समझाऊंगा सब डिटेल में इस वीडियो में, बिल्कुल ध्यान से समझते रहिए। मैंने अपनी टीचिंग की जर्नी स्टार्ट की थी आ, एक व्हाइट बोर्ड के साथ। ये तो भाई बहुत लेटर पॉइंट ऑफ टाइम की फोटो है, बट इनिशियल टाइम मुझे मिली नहीं है बिकॉज पता नहीं वो पुराने मोबाइल्स में रह चुकी है। And dog lovers hit like सबसे पहले तो, ठीक है।
एंड यहाँ पे मैंने जर्नी स्टार्ट किया था आप सभी के सामने। तो शुरू में मैंने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स से स्टार्ट किया था। उसके बाद मेरी ब्रांच केमिस्ट्री, तो मुझे पूरा ही के पूरा इंटरेस्ट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आ चुका था एंड वहीं से मैंने आगे पढ़ाना स्टार्ट कर दिया था for the JEE and the NEET aspirants. उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ मेरे मैथ्स टीचर की, who I want to specially thank him through the video, Vinay sir, if you are watching this, little thanks to you, because उनकी he is one of the major inspiration जिनके द्वारा मैंने अपनी कोचिंग, यू कैन से कि मैंने टीचिंग स्टार्ट की है for the people, because he inspired me, he had a major influence in my life due to which I had started teaching. And उसके बाद एक छोटी एंड आखिरी फोटो जो मैं शेयर करना चाहता हूं from the journey part, this was journey from the Kota. ठीक है, कोटा में जब मैं न्यू ईयर डे था वो हम मना रहे थे यहाँ पे, तो वहां की फोटो है ये जो मैंने एक शेयर कर दी। And he is EP sir who was my physical chemistry teacher, जिनके साथ हम सेलिब्रेट कर रहे थे। तो ये हुआ कुछ पॉइंट्स जहां पे before IIT, during IIT and after IIT क्या क्या हो रहा था। अब हम सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं इस वीडियो के लिए जिसके लिए बनाई जा रही है, दैट इज financial independence. अब ये टर्म financial independence का मतलब क्या है? Before starting with this point, let me tell you very simple thing that the best way to learn anything is by reading yourself. देखो फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने यहाँ पे आजकल मुझे कुछ हैबिट्स डेवलप करने हैं बिकॉज मुझे वेट लूज करना है, तो उसके लिए मैंने ये बुक भी खरीद कर रखी है जिसको मैं पढ़ रहा हूँ, that is known as atomic habits. ठीक है, सिमिलरली जब मुझे फाइनेंस के बारे में चीजें सीखनी थी तब मैंने पर्टिकुलरली ये जो स्क्रीनशॉट है, ये जो स्क्रीनशॉट आप सभी को स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, ये जो स्क्रीनशॉट है वो मेरे एक वीडियो से लिया गया जहां पे मैं उस टाइम पे जब सेकंड ईयर की बात है तब मैं पढ़ रहा था the intelligent investor, very good book for understanding कि व्हाट इज इन्वेस्टमेंट। अब इन्वेस्टमेंट करना जरूरी क्यों होता है, कैसे करना होता है, सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Before starting with the major point, let me ask you a question. If you do not know the answer, ask your parents, फिर वीडियो देखने वापस आना, ठीक है। किसी भी बैंक का, जो भी आप बैंक में इन्वेस्ट करते हो, आपके एसबीआई हो जाए, कोटक हो जाए, एचडीएफसी हो जाए, पीएनबी, जो भी बैंक से, उसमें एक रिटर्न क्या रहता है। I am not talking about the fixed deposits, उसके बारे में बात करेंगे अपन थोड़ी देर में, बट जो बैंक्स है वहां पे जो एवरेज रिटर्न रहता है that is three to six percent. Six percent तो एक बहुत अच्छा बैंक भी दे रहा होगा तब ही है, बट जनरली ये थ्री टू फाइव परसेंट के बीच में ही रहता है। But for example let me show you some returns on the screen. देखना ध्यान से, इस म्यूचुअल फंड का रिटर्न था 77.68, 55.45, 54.70। Can you people see what I am trying to tell you here? अगर आप इन सब का एवरेज भी निकालते हो, ये तो मैं सिर्फ म्यूचुअल फंड की बात कर रहा हूं, अभी तो बस स्टार्ट हुई है हमारी जर्नी इस वीडियो के लिए। The average comes out to be equal to 57%।
अब इसको हम मैथमेटिकल एग्जांपल की तरह समझते हैं बिकॉज तब समझना ज्यादा आसान होगा। लाइक फॉर एग्जाम्पल आप सभी के पास एज एन एग्जाम्पल 10 लाख रुपए हैं, ठीक है, आपने कमाए बहुत मेहनत करके, इनकम आपके फॉर एग्जाम्पल लेट मी से 10 लाख, उसको आपने इन्वेस्ट किया किसी बैंक में, इन्वेस्ट भी किया मतलब रख दिया बैंक में, ठीक है, रख दीजिए। लेट मी से 5% इंटरेस्ट है एज एन एग्जाम्पल, तो इसका जो नेट रिटर्न बनेगा वो कितना बनेगा, that is 5 upon 100 into 10 lakhs and that value will come out to be equal to कितना, 50,000। तो 50,000 जैसे मैंने इसमें ऐड किया, then we get the value 10 lakh fifty thousand after a year, assuming कि ईयरली वहां पे आपको मिल रहा है रिटर्न। बट फॉर एग्जाम्पल अगर मैं म्यूचुअल फंड की बात करता हूं, सिर्फ एक म्यूचुअल फंड की नहीं, मैंने एवरेज बात करी बिकॉज बहुत सारे लोग बोलते हैं कि एवरेज निकाल के डील क्या करो, तो मैं एवरेज निकाल के डील कर रहा हूं। अगर मैं इसी 10 लाख को एक म्यूचुअल फंड में रखता, मतलब इन्हीं म्यूचुअल फंड्स में बांट भी देता और उसकी एवरेज निकालता, तो कितनी वैल्यू आती, 57% कितना होता है इसका, दैट इज फाइव लाख सेवेंटी थाउजेंड रुपीज। तो यही रुपए इसी देश में आपके द्वारा एक साल बाद कितना बन जाता, 15 लाख फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज। अब ये चीजें असली में स्कूलों में पढ़ानी चाहिए, ठीक है। क्या डबल डिफरेंशिएशन करके आप करोगे रियल लाइफ में, this is the actual thing जो आपको समझ आनी चाहिए। बिकॉज अगर आपको लग रहा है कि आप बैंक में पैसा रख के उसको इंक्रीज कर रहे हो, वो बिल्कुल आपकी गलत फहमी है। बिकॉज एक बहुत बड़ा फैक्टर हम यहाँ पे इग्नोर कर रहे हैं, that is known as inflation. Inflation का मतलब क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल एक चीज मतलब का रेट या क्वांटिटी कितने से कम हो जा रही है एक साल बाद। फॉर एग्जाम्पल लेट मी से अगर मैं बोलता हूं लेस का एक पैकेट एक साल पहले 10 रुपए का था, अगले साल वो 11 रुपए का हो रहा है, तो कितना परसेंट इन्फ्लेशन आ गया, दैट विल बी इक्वल टू 10%। जो हमारे देश का एग्जाम्पल, हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है ये, हमारे देश का जो असली में 2020 में इन्फ्लेशन रेट था दैट वाज 4.95%। अब 4.95% का मतलब क्या है, लॉजिकली समझिए। जो आपने 5% के ब्याज पर, इंटरेस्ट रेट पर इन्वेस्ट किया था पैसा, उसमें से जो हमारे देश में जो इन्फ्लेशन हुआ 4.95% वहीं पे उड़ गया। तो जो नेट बनेगा, जो नेट बन के आएगा, जो आपका नेट प्रॉफिट हुआ है वो कितना हो रहा है, 0.05% बन के आ रहा है। अभी तक तो मैं टैक्सेस की बात भी नहीं कर रहा हूं, ठीक है, मैं सिर्फ इन्फ्लेशन को लेके चल रहा हूं। Can you people understand the logic? तो एक बार अपने पेरेंट्स से जाके पूछना कि उनका जो बैंक है वो तो 5% भी नहीं देता होगा, वो तो 3 से 4% ही देता होगा। मेजरली सारे बैंक 3 टू 4% के बीच में ही देते हैं। तो अब पेरेंट्स से जो काउंटर लॉजिक होगा, जनरली मेरे पेरेंट्स भी देते हैं कि एफडी में इन्वेस्ट करो। अब जो एफडी है वहां पे भी जो बेस्ट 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 पॉसिबल आपको मिल जाएगा आफ्टर मार्केट रिसर्च, वो 9 टू 10% मिलेगा। 10% भी अगर कोई बहुत अच्छी एफडी हो रही हो, ठीक है। तो can you people understand the logic?
जिस टाइम पे आपके दोस्त ने दस लाख पचास हजार कमाया, कमाया तो उसने 0.05% ही, टैक्सेस के बाद तो और कम हो जाएगा। वहीं पे आपने 15 लाख 57,000 कमाया, फॉर एग्जाम्पल आप बोलोगे यहां पे भी काट दीजिए, तो 15 लाख 52,000 कमाया। तो एक साल में आप एग्जैक्टली एक छोटी सी नई car भी लेके देख सकते हो। अब यही फंडा था मेरा car लेने के पीछे। बहुत सारे लोगों को पता है मैंने नई car ली है, नई car मैंने अपनी सैलरी से नहीं ली है। आपको अपनी सैलरी नहीं खर्च करना है लग्जरीज के पीछे। जो मैंने नई car ली है, the cost of that car was 72 lakhs. तो this everything was regained from the stock markets और द म्यूचुअल फंड्स और द रियल एस्टेट जिनको मैंने रेंट पे चढ़ाया था, उन सबसे इसका इन्वेस्टमेंट लिया गया। फिर मुझे लगा कि हाँ प्रॉफिटेबल है, because car की रिक्वायरमेंट मुझे हो रही थी, बिकॉज बहुत सारी मीटिंग्स में जाना पड़ता था, बहुत सारी जगह भी जाना पड़ता था, जिसके कारण मैंने यहाँ पे ये समझा कि एक इन्वेस्टमेंट हो सकती है अच्छी। तो आपको कोई भी लग्जरी लेनी है कोई भी जिंदगी में, तो खुद की जेब से पैसा खर्च नहीं करना है, सबसे पहले ये इंपॉर्टेंट थिंग। अब जो सेकेंड पॉइंट बन के आता है कि रियल एस्टेट में हम कैसे इन्वेस्ट करें, मतलब आप कैसे इन्वेस्ट करो। अब इसके पीछे मैं आपको एक बहुत बेसिक फंडा सिखाता हूं, and I am very thankful to one of my seniors जिन्होंने मुझे ये फंडा सिखाया, जिसके कारण मुझे एक चीज सीखने को मिली। बिल्कुल ध्यान से समझना, सिंपल मैथमेटिकल इक्वेशन है, आपको बहुत लॉजिकली मैं समझा रहा हूं हर चीज। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कोई फ्लैट लेते हो, ठीक है, फ्लैट लिया आप लोगों ने, फ्लैट को अगर आप रेंट पे चढ़ा दो, तो रेंट पे चढ़ाने के बाद उसको पूरा ईएमआई पे ले लीजिए, उतनी आपकी सैलरी होनी चाहिए कि आपको ईएमआई पे वो दे दे। नहीं भी दे रहे तो अपने एक बार पापा से बात करके कीजिए, या जो भी है आपको विश्वास है तो एक बार सीए से बात करो। बट मैंने क्या किया वो मैं समझा रहा हूं। जैसे for example rent minus EMI, logic समझ आ रहा है? देखिए फॉर एग्जाम्पल मैंने किसी अच्छे एरिया में, लेट मी से मैंने साउथ मुंबई में फ्लैट ले लिया, उसको मैंने रेंट पे चढ़ा दिया, वहां से मुझे रेंट मिल रहा था टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड पर फ्लैट, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक फ्लैट लिया मैंने। अब जो ईएमआई है, ईएमआई लेट मी से उस फ्लैट की जो ईएमआई बन के आ रही है, as an example one lakh fifty thousand बन के आ रही है। अब जो मेरे पास यहां पे नेट रिजल्टेंट बन के आ रहा है, क्या वो प्रॉफिटेबल है? Yes, that is totally totally profitable in nature. तो ये बस मैं आपको एक स्लाइड सा हिंट दे रहा हूं कि कैसे आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करके भी पैसा कमा सकते हो, जो मैंने एक तरीका अपनाया, ये मेरा तरीका है। दूसरा तरीका क्या, ऑब्वियसली कि फ्लैट एक जमीन ले लो। जैसे मैंने क्या किया, मैंने एक बहुत अच्छी जगह पे जमीन ले ली जो मुझे अप्रोक्सीमेटली बहुत सस्ती पड़ी थी, बट पांच साल बाद उसी जमीन का जो प्राइस था, उसी लैंड का जो प्राइस था, वो फाइव टाइम्स हो गया था, बल्कि फाइव टाइम्स नहीं टेन टाइम्स हो गया था एग्जैक्टली मैं बोलना चाहूं बिल्डिंग मिला के। तो बिल्डिंग बना दो, उस टाइम पे सस्ती में बन जाएगा, बट पांच से दस साल बाद वो पांच से दस गुना आपको प्रॉफिट देगा, जो एक बहुत भयंकर प्रॉफिट आपको मिल रहा है। लॉजिक समझ आ रहा है? तो ये पैंतरे हैं, ये ट्रिक्स है जिनको आप अप्लाई कर सकते हो रियल लाइफ में, ताकि आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बन सको। अब financial independence का मतलब क्या है? अब मुझे एक चीज बताइए, बहुत सारे लोगों के लिए जो सेवेंटी थाउजेंड जो प्रॉफिट बन के आ रहा है, ये बहुत से लोगों की सैलरी तक नहीं होगी। ये लिटरली बस एक छोटा सा प्रॉफिट बन के आ रहा है एक फ्लैट से जो किसी पर्सन ने लेके रखा है, एज एन एग्जांपल मैं बताना चाह रहा हूं। लॉजिक समझ आ रहा है? तो इसी छोटी छोटी चीजों को आप बड़े स्केल पे जब करोगे, आप बड़े बड़े स्केल पे करोगे, इन्वेस्ट करो। सबसे पहले मैं ये रिकमेंड करूंगा, इन्वेस्ट वाया म्यूचुअल फंड्स और स्टॉक मार्केट्स, बट प्रॉपर रिसर्च के साथ। अंधाधुंध नहीं करना है। देखो पहले मैंने भी प्रॉपरली बुक्स पढ़ी है, समझ आ रहा है? बुक्स पढ़ने के बाद, किसी अच्छे पर्सन से बात करने के बाद, एक प्रॉपर सीए के साथ, फिर आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी जहां मैं बताना चाहता हूं कि how was my journey to IIT Bombay, how was it before IIT Bombay, and what are the things which I learned during my stay in IIT Bombay. उसके लिए एक सेपरेट लॉन्ग वीडियो बन के आएगी ताकि आप सभी को motivation मिल सके। I hope बेटा इसके लिए प्रिपेयर करना है सभी को, अगर कोई jee स्टूडेंट दे रहा है बेटा इसके लिए प्रिपेयर करना है, पूरी मेहनत डाल दो जितना हो सके, इतना जितना भी टाइम बच रहा है सबको पूरी मेहनत करनी है, ठीक है। So thank you for watching this video, make sure to like the video and subscribe to the channel if you are new. जय हिंद।